बाईने की थाली जानवी की जुबान पर बच्पन से ही हजार सवाल और मन में हर चीज जानने की उच्छुकता रहती है जिस वज़े से वो अपने भाई की शादी में चल रही रस्मों के बीच भी मम्मी से सवाल पूछने लगती है मम्मी जब लड़की वालों ने आपको अपनी इतनी बड़ी लड़की दे दी तो फिर भी उनसे सामान लेना गलत नहीं है क्या इस पर कोई भी जानवी की बाद का जवाब नहीं दे पाता और उसे इग्नौर करते हुए रस्मे निभाते रहते हैं शादी संपन होती है और भाबी घर आ जाती है जिसके बाद जानवी की सवालों का सिलसला अब भाबी के साथ शुरू होता है भाबी मुझे आज तक एक बात समझ नहीं आई हमेशा सारे बलिदान वाले काम लड़किया ही क्यों करें मतलब अपना घर, परिवार, दोस, पुरानी जिन्दगी सब को छोड़ लड़कियां सिसुराल आए फिर वहां सबका दिल जितने की कसरत भी वही करें और लड़कों का क्या बस तैयार हुए दूले बने और दो बार अपने घर आकर बैठ गे दीदी मैं सिसुराल में हूँ, जवाब कॉंट्रोवर्सिल हो जाएगा इसलिए आप अपने ये दुनिया हिलाने वाले संसनी खे सवाल अपने पती से करना क्या पता वो जवाब दे पाए भाबी की बात पर हस्ते हुए जानवी वहां से चली जाती है कुछ दिनों बाद उसकी शादी कबीर से हो जाती है अप ससुराल में कुछ दिन तो जानवी किसी से कोई सवाल पूछे बिना रह लेती है पर फिर एक शाम दर्वाजे पर खड़ी सास को बुज़र्ग भिखारी पर चलाते हुए देख लेती है अरे मुझे पता है तुम सब के पास खूब पैसा होता है पर फिर भी हम जैसे शरीफ लोगों को परिशान करना होता है और फिर जब कोई पैसे ना दे तो तुम उसका खून भी कर देते हो क्रिमिनल होते हो तुम सब के सब अब जाते हो यहां से या पुलिस को बलाऊं ये सब देख अब जान भी खुद को रोप नहीं पाती ममी वो आपसे भीख नहीं खाने की मदद मांग रहे हैं और आप उन पर इस तरह से चिला नहीं सकती हकर ये भी तो एक इंसान है और वो भी आप और मुझसे उम्र में बहुत बड़े बाकी किसी चीज का नहीं तो कम से कम उनकी उम्र का ही खयाल कर लीजिए बहु का ऐसा रोप देख सास को तो जैसे शौक ही लग जाता है जानवी भिखारी को खाना देकर वहां से भीज दीती है लेकिन इसके बाद से ही सास का उसके प्रती रवया बदल जाता है मुझे तो लगा था बहुत शान्त बहूले कर आई हूँ पर ये तो पूरी ज्वाला मुखी निकली अरे इतने दिनों से ये रंग क्या एक भिखारी के सामने अपनी सास की इज़त उताने के लिए छुपा कर रखे थे और कौन से रंग बदल लाज सिखा कर भेजा है तेरे माबापने तुझे ममी ची रंग का तो पता नी लिकिन मेरे ममी पापा ने मुझे हर ढग में गलत के खिलाफ खड़े होना जरूर सिखा कर भीजा है बहु का जवाब सुनसास गुस्से में वहाँ से चली जाती है जिस पर पीछे खड़ा सब कुछ सुन रहा कबीर जानवी के पास आता है जानवी मैं मानता हूँ तुमने जो किया अच्छे के लिए किया पर ममी से ऐसे नहीं बोलना चाहिए था अब उन्हें मनाने के जिम्मदारी तुम्हारी ही है पर मैं कैसे? मुझे तो कुछ भी पता नहीं है तो उसके लिए मैं हूँ न कुछ दिनों में ही सकट का त्योहार आ रहा है तुम बस बाइने पर ममी को देने के लिए एक सुन्दर साड़ी ले आना तुमारा काम बन जाएगा ये कहकर कबीर वहाँ से चला जाता है लेकिन वरत और त्योहारों से अंजान जानवी कनफ्यूजन में वहीं खड़ी रह जाती है जिस पर वो भावी को फोन लगा कर सारे वरत और उनके महत्वत समझती है और उन्हें जानने के बाद वो बाइनी की साड़ी तो खरीद लाती है लेकिन इसी के साथ उसके मन में अब नए सवाल पैदा होने लगते हैं इसी तरह सकट केवरत का दिन भी आ जाता है हे भगवान, एक तो सुबह से भूखी उपर से ये सवालों के बुर्बुले पेट में उठकर और तहल का मचा रहे हैं जानवी अपने आप से ये सब बोल ही रही होती है कि सास और कबिर उसके सामने आ जाते हैं बाई ने और पूझा की सब तैयारी कर ली? हाँ जी, वो तो कर ली पर क्या पर? फिर कोई सवाल है? पूछ लो, कहीं पेट में उससे रखे-रखे ऐसे डिटी ना हो जाए? ज्यादा कुछ नहीं, बस पूछना था कि जब ये वरत बच्चों और दामपत्य जीवन की सुक शान्ति के लिए होता है फिर इसमें वरत सर्फ हम लेडिस ही क्यों रखती हैं? हिस्से तारी तो दोनों की होती हैं ना? जानवी के बाद सुन इस बार तो सास भी सोचने पर मजबूर हो जाती हैं ये तो मुझे नहीं पता और ना हमने कभी किसी से पूछा बस चो बड़े बुज़ुर्गरी वास बना गए वही चल रहे हैं इसकी भी कोई वज़ह जरूर होगी अच्छा और ये बाईनी की वज़ह? अब बाईने से तुम्हें क्या दिक्कत है? नहीं नहीं दिक्कत कोई नहीं है बस सोचती हूँ कि अगर वरत बच्चों या पती के लिए होता है तो हमेशा हर चीज का गिफ्ट सिर्फ सास को ही क्यों मिलता है? अरे पती के नाम पर वरत है तो उन्हें और बच्चों के नाम पर जो वरत है उनमें बच्चों को क्यों गिफ्ट नहीं दी जाती? जानवी का सवाल सुन इस बार सास भड़कने के बजाए शान्त इसे उसका जवाब दीती है वैसे ये सवाल एक बार मैंने भी अपनी सास उमा से किया था तो जवाब मिला कि सास की वज़े से ही पती मिला है इसलिए एक थाइंग की और इज़त की तरह उन्हें ये बाई ना दिया जाता है और बच्चों वाला तो मुझे भी नहीं पता बाकि इस बात की भी confirmation नहीं है कि सास उमा ने ये सिर्फ मेरे सवालों को शांत करने के लिए बोला था या ये सच भी है सास की जवाब और जानवी के सवाल से अब वो दोनों ही confusion में है कि आखिर सच और वज़े क्या है अगर आप लोगों के पास इन सवालों के जवाब है तो कमेंट करके सब के साथ जरू शेयर कीजिएगा झालों के जवाब लोगों के जवाब लोगों के जवाब है